Hello everyone, welcome to our channel Soft Study. तो जैसा कि आप सभी को पता चल चुका होगा, सीबीएसई क्लास नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के सिलेबस में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। अप टू 30% सिलेबस को रिमूव कर दिया गया है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन के कारण अब आपको सिलेबस का केवल 70% ही पढ़ना है, बाकी 30% पार्ट को आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है। तो इस वीडियो को आपके कहने पर इस वीडियो को लाया गया है। आप बहुत से स्टूडेंट्स ने मुझे कहा कि आप NCERT Book में हमें टिक आउट करा दीजिए कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं, चैप्टर बाय चैप्टर। तो सबसे पहले अगर आप टिक आउट करना चाहते हैं तो आप अपने NCERT science class 10th book को खोल लीजिए और खोल कर अपने सामने रख लीजिए, ओपन कर लीजिए बुक को। और जैसे जैसे मैं आपको टिक आउट कराऊंगा वैसे वैसे आपको टिक आउट करना है। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सीबीएसई ने अभी अपना नया क्वेश्चन पैटर्न जारी नहीं किया है। जैसे ही सीबीएसई अपना नया, नया क्वेश्चन पैटर्न जारी करता है, आपको फौरन आपको मतलब इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा इसी चैनल के माध्यम से। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो शुरू करेंगे हम लोग टिक आउट करना। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने अब तक बुक खोल लिया होगा। अगर बुक को नहीं खोले अभी तो वीडियो को पॉज कीजिए और पहले बुक को खोल लीजिए, क्योंकि आपको टिक आउट कराना है। सिलेबस वाला जो वीडियो है मैं बहुत पहले ही आप लोग के इस चैनल पर आपको लोगों को मिल चुका है। मैंने आप नहीं, अगर आपने देखा है उस वीडियो को तो आप प्ले लिस्ट को चेक कीजिए, वहां से आप उस वीडियोस को देख सकते हैं, या ऊपर के या ऊपर के आई बटन से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं हम लोग टिक आउट करना। तो जो फर्स्ट चैप्टर है हमारा केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। तो पहले आप एक नजर हम लोग सिलेबस पर डालते हैं कि आखिर किस पोर्शन को डिलीट किया गया है। तो चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं यूनिट वन की। तो यूनिट वन से मैंने इसका वीडियोस पहले भी मैंने आपको इस चैनल पर आपको मिल जाएगा डिलीटेड पोर्शन का वीडियो, तो आप उसको अगर नहीं देखे तो आप देख लीजिए, नहीं तो आप टिक आउट डायरेक्ट कर लीजिए जी। तो यूनिट वन में आपका है chemical substance nature and behaviour. तो इसमें आपको मेटल्स एंड नॉन मेटल, सबसे पहले मेटल्स एंड नॉन मेटल्स को खोलना है। तो चलिए पहले हम लोग यूनिट वन की बात करते हैं। तो यूनिट वन में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स को हम लोग ओपन करते हैं और उसमें जिस पेज नंबर को मैं बोलूंगा आपको उस पेज को खोलना है और टिक आउट करते जाना है, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो चलिए बुक को खोलते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपके सामने चैप्टर वन खुल चुका है। तो चैप्टर वन है हमारा केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, ये भी आपके यूनिट वन में ही आता है। तो यूनिट वन से आपको केवल metals and non metals chapter से कुछ पोर्शंस को डिलीट किए गए हैं and carbon and its compound से। तो हम लोग पहले जो केमिकल रिएक्शन आपका चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, इससे किसी भी टॉपिक को डिलीट नहीं किया गया है। तो आपको पूरा पढ़ना है, आपका चैप्टर फुल्ली तरह से आबाद है, ये आपका पढ़ना है तो पढ़ना है, आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है जी। तो फर्स्ट चैप्टर से किसी तरह की कोई डिलीटेशन नहीं है, तो फर्स्ट चैप्टर को आपको आसानी से पढ़ना है, क्योंकि बहुत से बच्चों ने लॉक जब ये निर्णय आने से पहले बहुत से बच्चे फर्स्ट चैप्टर की पढ़ाई कर चुके थे, इसके कारण इन सभी चैप्टरों से किसी भी तरह के टॉपिक्स को हटाया नहीं गया है। बात आती है सेकेंड चैप्टर की। तो जो हमारा सेकेंड चैप्टर है तो सेकंड चैप्टर है हमारा acid base bases and salts. तो एसिड बेसेस एंड साल्ट से भी आपको किसी भी तरह के किसी पोर्शन को डिलीट नहीं किया गया है, यानी फुल्ली ये जो सेकंड चैप्टर है वो आपका आबाद है, तो इसमें किसी तरह का टिक आउट आपको नहीं करना है। मेनली जो टिक आउट करना है आपको metals and non metals, carbon and its compound को। तो चल, चलते हैं हम लोग थर्ड चैप्टर की ओर। चलिए सबको टिक आउट आप लोग करते जाइएगा। ये सब चैप्टर आपका जो है वो बिल्कुल मतलब आबाद है। पेज नंबर आप लोग सब लोग खोलते जाइएगा, कितना पेज नंबर था, ये पेज नंबर आपका था, यहाँ से आप देख सकते हैं पेज नंबर को नीचे वाले पोर्शन से, ये पेज नंबर 18 था, यानी 17 पेज नंबर था। चलिए हम लोग चलते हैं चैप्टर थर्ड में। तो जो चैप्टर थर्ड है हमारा, तो जिसका हमें इंतजार था वही चैप्टर आ चुका है, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। तो मेटल्स एंड नॉन मेटल्स से आपको कुछ टॉपिक्स को डिलीट किए गए हैं, मैं उन सभी टॉपिक्स को आपको बताना चाहता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर थर्ड चैप्टर के पेज नंबर 49 को ओपन करते हैं। पेज 49 आप लोग अपने NCERT Book में खोल लीजिए। बहुत से बच्चे साइड बुक का भी उपयोग करते होंगे, तो इस वीडियो में आपको मतलब साइड बुक में भी आप इन सभी टॉपिक्स को आप हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। वीडियोस को देखिए 49 पेज नंबर में चलते हैं जी, डायरेक्ट 49 पेज नंबर में चलिए। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पेज 49 पर हम लोग चलते मेनली क्या है आपको मेटल एंड नॉन मेटल से आप डिलीटेड पोर्शन वाले वीडियोस को देखिएगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा मेटलर्जिकल जो प्रोसेस है उसको डिलीट कर दिया गया है। तो हम लोग पेज नंबर 49 में आते हैं। देखिए पेज नंबर 49 आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो पेज 49 से आपको जो ऑकुरेंस ऑफ मेटल्स है यानी एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल, इसी को कहा जाता है मेटलर्जिकल प्रोसेस। तो इसको आपको नहीं पढ़ना है, ये इस पोर्शन को आपके टॉपिक से मतलब आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया, तो आप लोग इसको कट आउट कर लीजिए, इसको आपको नहीं पढ़ना है। और हम लोग आते हैं, ये सब भी आपको नहीं पढ़ना है, ये सब भी नहीं पढ़ना है, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल पढ़ना ही नहीं है, ये सब नहीं पढ़ना है, ये सब इक्वेशन सब आपको नहीं पढ़ना है, कुछ नहीं पढ़ना है, ये सब, सब सभी को कट आउट करते जाइए आप। पेज 51 भी नहीं पढ़ना है, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है जी, नहीं पढ़ना है। रिफाइनिंग ऑफ मेटल भी नहीं पढ़ना है, जब एक्सट्रैक्शन पढ़ना ही नहीं तो एक्सट्रैक्शन में आता है। और आपका कोरिजन भी नहीं पढ़ना है, कोरिजन भी आपको नहीं पढ़ना है। तो पेज नंबर आप पेज नंबर खोल लीजिए 53, पेज 53 को भी आप लोग कट आउट कर लीजिए, पेज 53 भी आपको नहीं पढ़ना है। इस तरह इसमें का किसी तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। इस चैप्टर से आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, तो आप अच्छे से इसको मतलब कट कर लीजिए, पढ़ने से कोई फायदा है नहीं, नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं, बट हमें तो एग्जाम पास करना है। एंड इट्स प्रिवेंटेशन, ये भी नहीं आपको पढ़ना है, प्रिवेंटिंग ऑफ कोरिजन। तो मेनली जो था आपका मेटल्स एंड नॉन मेटल से आपको देखिए किस टॉपिक्स को हटाया गया था, आप सिलेबस की तरफ एक नजर डालते हैं हम लोग। तो मेनली जो हमारा रिलेटेड पोर्शन था, देखिए बेसिक मेटलर्जिकल प्रोसेस मैंने टिक आउट करा दिया, कोरिजन था एंड इट्स प्रिवेंटेशन, तो मैंने इन सभी को टिक आउट करा दिया। तो ये सभी टॉपिक्स आपको नहीं पढ़ने हैं। अब बात आती है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड की, तो चलिए चलते हैं हम लोग carbon and its compound chapter. तो हम लोगों ने चैप्टर, तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारा चैप्टर 4 है carbon and its compound, NCERT book से देख लीजिएगा। तो इसमें आपको कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में क्या-क्या नहीं पढ़ना है, तो आप पीडीएफ मैंने भी प्रोवाइड कर दिया था, तो अगर आपने पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किया तो पीडीएफ को डाउनलोड भी कर लीजिए, खुद से भी आप टेकआउट कर सकते हैं। बट ईशान नाम एक लड़के हैं जिनका नाम ईशान है, उन्होंने मुझे बार बार बोला कि सर प्लीज आप क्या कीजिए ना कि मतलब हमें वीडियो प्रोवाइड करा दीजिए, हमें टेकआउट करना है तो करना है। तो फिर हम मतलब उस समय तो हमें टाइम नहीं मिला।
और जैसे ही आज टाइम मिला तो मैंने सोचा कि उनका वीडियोस को कर दिया जाए, उनकी बातों को मान लिया जाए। तो चलिए कार्बन एंड कंपाउंड से आपका nomenclature of carbon compounding containing functional group, इन सभी टॉपिक को हटा दिया गया है। तो ये आपका पेज नंबर 63 में मिल जाएगा जी। तो चलिए हम लोग चलते हैं पेज नंबर 63 की ओर। आप लोग वीडियो को पॉज कर लीजिएगा क्योंकि पेज खोलने में आप लोगों को समय लग सकता है। तो जैसा कि यहाँ पर पेज नंबर 53, पेज नंबर आपका कितना बोले थे, 63 पेज नंबर खुल चुका है। देखिए पेज नंबर 63 की ओर हम लोग आ चुके हैं। तो पेज 63 में आपको क्या क्या नहीं पढ़ने हैं, तो इसमें से आपका सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड जो कार्बन कंपाउंड्स होगा, इन सभी टॉपिक्स को आपको नहीं पढ़ना है, इसको डिलीट कर लीजिए। यहाँ से सभी को आप लोग डिलीट करते जाइए ना, कट कट करते जाइए। कट क्या पेंसिल से कीजिएगा नहीं तो आपका खराब हो जाएगा। ये सब ये सब कुछ नहीं पढ़ना है, ये सब मीथेन, ये सब अब कुछ नहीं पढ़ना है, अब पढ़ना ही नहीं है, पढ़ना ही नहीं है इन सभी टॉपिक्स को। सॉरी कुछ मिस, कुछ मिस्टेक हो गया था। चलिए तो हम लोग देखते हैं। तो इन सभी टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है और यहाँ पर आपका जितना भी फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप को भी नहीं पढ़ना है। ये सब फंक्शनल ग्रुप के बारे में आपको नहीं पढ़ना है, होमोलोगस सीरीज, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है जी। यहाँ से मतलब आप कह सकते हैं कि आपका नोमेनक्लेचर भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी आपका खत्म हो चुका है। इथेनॉल, इथेनोइक एसिड, मतलब आप कह सकते हैं सैचुरेटेड से लेकर ये सब आपको आपके एग्जाम में इन सभी टर्म से किसी तरह का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो आप एक तरह से कह सकते हैं आपको ये सब कुछ नहीं पढ़ना है। केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में आते हैं तो मैंने आपको वीडियोज में बताया था chemical properties of carbon compound नहीं पढ़ना है, इसको डिलीट कर दिया गया है आपके टॉपिक से। हाइड्रोकार्बन को भी डिलीट कर दिया गया है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को भी डिलीट कर दिया गया है। तो आप पेज नंबर 63 से लेकर ये सभी जितने भी टर्म्स आपको देखने को मिल रहा है, ये सभी को आप कट आउट करते जाइए, ये सब आपको अब नहीं पढ़ने हैं। इथेनॉल और इथेनोइक एसिड के बारे में भी आपको नहीं पढ़ना है। तो यानी 63 से लेकर समझिए कि पूरा पार्ट को आपको नहीं पढ़ना है। तो पेज 63 से आप लोग टिक आउट कर लीजिए, पेज नंबर 63 से आपको नहीं पढ़ना है तो नहीं पढ़ना है। ये सब सोप एंड डिटर्जेंट के बारे में भी आपको शायद, रुकिए एक मिनट, सोप एंड डिटर्जेंट के बारे में भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी आपको सिलेबस से हटा दिया गया है। तो चलिए मैं जैसा कर रहा हूँ आप लोग टिक आउट करते जाइए। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पेज नंबर 63 से लेकर आपको मतलब जहां तक अभी तक हम लोगों ने खोजा है वहां तक आपको नहीं पढ़ना है। तो यानी कि पेज 63 तक ही आपको पढ़ना है इस चैप्टर में, और बाकी हम लोग एक्सरसाइज में आ चुके हैं। तो पेज 63 से कार्बन एंड कंपाउंड में पेज नंबर 63 से आपको नहीं पढ़ना है। पेज 63 से टिक आउट कर लीजिएगा, आपको नहीं पढ़ना है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ रही हो, नहीं समझ में आई तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, जो भी प्रॉब्लम होगा समाधान मिलेगा। हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine five two three two nine seven five nine six. और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं चैप्टर नंबर फाइव की। तो चैप्टर फाइव में हमारा आता है, तो चैप्टर फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर इसे सिलेबस से हटा दिया जाए तो क्या पढ़ने का मजा ही क्या रह जाएगा, केमिस्ट्री या कि पढ़, पढ़े ही हम लोग क्यों। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट सा चैप्टर है आपके लिए। तो इस चैप्टर से कोई भी किसी तरह का डिलीटेशन नहीं किया गया है, तो ये आपका चैप्टर फुल्ली का फुल्ली आबाद है। इस चैप्टर को आपको पढ़ना है तो पढ़ना है, तो आप लोगों को किसी तरह का कंजूसी इसमें नहीं करना है। डोबेराइनर ट्रैप जितने भी टर्म्स है सभी पढ़ने हैं। तो पेज नंबर पेज चैप्टर फाइव आपको पढ़ना है। बात करते हैं चैप्टर सिक्स की। तो ये जो आपका चैप्टर सिक्स है, ये आपका यूनिट टू में आता है वर्ल्ड ऑफ़ लिविंग में। तो वर्ल्ड ऑफ़ लिविंग से आपको देखिए सिलेबस को मैं आप लोगों को एक बार दिखा दे रहा हूँ फिर से। तो वर्ल्ड ऑफ़ लिविंग से आपको कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नामक चैप्टर से क्या किए गए हैं तो कुछ टॉपिक्स को डिलीट किए गए हैं एंड हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन से। बाकी का बाकी आपका चैप्टर सभी चैप्टर्स आबाद हैं, उससे किसी तरह का कोई भी डिलीटेशन नहीं किया गया। तो जो हमारे चैप्टर नंबर सिक्स है लाइफ प्रोसेस तो लाइफ प्रोसेस से किसी तरह का कोई डिलीटेशन नहीं किया गया है तो किया गया है तो किससे भाई? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नामक चैप्टर से। तो चलते हैं हम लोग सेवन चैप्टर के, और ये चैप्टर आपका चैप्टर सिक्स बोले ना कि जो शुरू का जो जो चैप्टर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में सभी चैप्टर को मतलब छोड़ दिया गया है, क्योंकि बहुत से बच्चे क्या किए थे, पहले से तैयारी में लगे हुए थे, कोचिंग नहीं जा रहे थे, फिर भी अपना यूट्यूब या किसी तरह के माध्यम से, ऑनलाइन माध्यम से वो अपनी पढ़ाई को जारी किए हुए थे, कंटिन्यू किए हुए थे। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है सेवन, चैप्टर सेवन की ओर बढ़ते हैं। तो चैप्टर सेवन से आपका चेंजेज हुआ है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नामक चैप्टर है, तो उसमें आप चैप्टर सेवन में पेज नंबर आप 119 को खोल खोल लीजिए। और वीडियो फास्ट लगे तो वीडियो को पॉज कीजिएगा, क्योंकि मैं तो यहाँ पर वीडियो पॉज करके बना रहा हूँ, तो आप लोगों को देख लेना है। तो पेज सेवन जो चैप्टर सेवन है, चैप्टर सेवन का पेज वन नाइनटीन, वन नाइनटीन खोलना है, 119। और कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स जो है पूरे के पूरे टर्म्स को आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है, ये आपके सिलेबस में अब नहीं है। Tropic movement in plant, coordination in plants आपका जो ये सब नहीं है, control and coordination in animal ये सब भी आपका हट गया है आपके सिलेबस से, तो ये सब आपको नहीं पढ़ना है। ये सब देखिए मोमेंट ड्यू टू ग्रोथ ये सब मतलब आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। और भी आपके टर्म्स रिमूव किए गए हैं, तो आपको ये सब देखना है। हार्मोन्स इन एनिमल्स ये भी आपको नहीं पढ़ना है। मैं यहाँ पर आपको सिलेबस को दिखा देता हूँ, आप लोगों ने उस वीडियोस को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मैं बता देता हूँ। देखिए आपको कौन कौन से टॉपिक्स नहीं पढ़ने हैं, तो आप अपने बुक में टॉपिक्स को मतलब आप साइड बुक भी अगर यूज करते होंगे तो आप इन सभी टॉपिक्स को डिलीट कर लीजिएगा, मैं आपको बता देता हूँ नाम। तो देखिए टॉपिक जो हमारा है, समझ लीजिए टॉपिक को, tropic movement in plants, introduction of plant hormone. देखिए सिलेबस की ओर हम ले चलते हैं आपको, तो यहाँ से आप सिलेबस की ओर से समझ सकते हैं। देखिए क्या है, tropic movements in plants hormones, control and coordination in animals, nervous system, voluntary involuntary and reflex action, chemical coordination of animals hormone. तो ये आपको नहीं पढ़ना है। बात आती है chapter number heredity and evolution की, तो चैप्टर हम लोग नेक्स्ट में चैप्टर एट है हमारा हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस. तो हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस से किसी तरह का कोई भी डिलीटेशन नहीं किया गया, तो ये चैप्टर आपका फुल्ली का फुल्ली मतलब क्या है तो ओके है, मतलब आपने अगर इसकी पढ़ाई की है तो आप खुश रहिए, आपकी पढ़ाई सार्थक हुई है, मतलब एक सेटिस्फैक्शन वाली पढ़ाई हुई है, तो इसमें आपको किसी तरह के कोई भी टेंशन नहीं लेना है। चैप्टर हम लोग चैप्टर नाइन की ओर आते हैं, हमारा चैप्टर नाइन है आपका, मेनली चैप्टर नाइन में आपको खोल लेने हैं पेज नंबर, पेज नंबर खोल लीजिए, ओपन कर लीजिए पेज नंबर 147, और पेज 147 से आप धराधर आप काटते जाइए। जो आपका इवोल्यूशन है, बेसिक कंसेप्ट ऑफ इवोल्यूशन कहीं हटा दिया गया, मतलब इवोल्यूशन से लेके अब आपको यहाँ से लेकर जितने भी आप आते जाइए, जहां जहां आपको इवोल्यूशन मिले सबको कट आउट करते जाइए। नहीं पढ़ना है, ये भी नहीं पढ़ना है, पढ़ना ही नहीं है, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है, ट्रेड फ्रेड कुछ नहीं पढ़ना है आप।
अब आपको इवोल्यूशन मतलब यहाँ से आपका नहीं पढ़ना था, evolution basic concept of evolution के बारे में आपको नहीं पढ़ना है। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं हमारा यूनिट जो थर्ड है, यूनिट थर्ड में आपका आता है नेचुरल फेनोमेनन। तो नेचुरल फेनोमेनन से किस किस चैप्टर से कौ-, कौन से टॉपिक्स को हटाया गया है, तो यहाँ पर चैप्टर नंबर टेन हम लोग खोल चुके हैं। तो चैप्टर टेन से आपको किसी तरह की कोई भी डिलीटेशन नहीं हुई है। डिलीटेशन अगर हुई है भाई आपकी यूनिट थ्री से, तो आपका जो चैप्टर है the human eye and the colourful world, तो उससे डिलीटेशन हुई है। तो आपका चैप्टर टेन फुल्ली का फुल्ली जो है पढ़ना है, इस कंसेप्ट को आपको पढ़ना है, तो पढ़ते रहिएगा। चैप्टर टेन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। तो चैप्टर टेन को पढ़िएगा, अवश्य से अवश्य पढ़िएगा। बात आती है चैप्टर इलेवन की। तो आखिरकार हम लोग को इंतजार था चैप्टर इलेवन की। तो चैप्टर इलेवन में जो चैप्टर हमारा जो टॉपिक्स है उसको नहीं पढ़ना है। तो मैं आपको बता दूं कि चैप्टर नंबर इलेवन को आप खोल लीजिए, चैप्टर नंबर इलेवन को आप खोल लीजिए, आपको कौन कौन से टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है। चैप्टर इलेवन से आपका पेज नंबर है, देख लीजिए पेज नंबर को 189, पेज नंबर 189 से आपका जो टॉपिक्स है, देखिए मैं टॉपिक्स को पढ़ता हूं आप लोगों का, इन सभी टॉपिक्स को आपको नहीं पढ़ना है। Defect vision and their correction, इसको आप डिलीट कर दिया गया आपके सिलेबस से, यानी आपको जो है functioning of a lens in human eye, ये सब जो फंक्शन है लेंस मायोपिया में क्या लेंस का उपयोग होता है, defect of vision correction, applications of spherical mirror lens, ये सब आपको नहीं पढ़ना है। तो आपको सिलेबस इन सभी टर्म्स को डिलीट कर दिया गया है, तो आपको इन सभी सिलेबस टर्म्स को नहीं पढ़ना है, तो आप नहीं पढ़िएगा। तो चैप्टर इलेवन से आपका मेनली यही था। और मैं फिर कर रहा हूँ, आप अगर आपने मेरे सिलेबस वाली वीडियो नहीं देखी है साइंस क्लास टेंथ की, तो देख लीजिए, यहाँ पर आई बटन में आपको शो हो रहा होगा, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। बात आती है हमारा चैप्टर जो यूनिट जो हमारा फोर्थ है, यूनिट फोर्थ है इफेक्ट्स ऑफ करंट। तो इफेक्ट्स ऑफ करंट में आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व से स्टार्ट होता है। चैप्टर ट्वेल्व है आपका इलेक्ट्रिसिटी। तो इलेक्ट्रिसिटी से क्या डिलीटेशन हुई है, तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इलेक्ट्रिसिटी जो यूनिट फोर है इफेक्ट ऑफ करंट से आपका इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से किसी तरह का डिलीटेशन नहीं हुआ है। चैप्टर फुल्ली का फुल्ली आपका पढ़ना है तो पढ़ना है। बात आती है चैप्टर नंबर थर्टीन की, तो चैप्टर थर्टीन की बात करते हैं। तो बिल्कुल चैप्टर थर्टीन से आपको डिलीटेशन किए गए हैं, magnetic effect of electric current से डिलीटेशन किए गए हैं। तो कौन कौन से टॉपिक्स को डिलीट किए गए हैं, तो आपका पेज नंबर आ जाइए, पेज नंबर टू थर्टी सिक्स में आ जाइए। यहाँ पर पेज कितना है जी, पेज को हम खोल लेते हैं, पेज टू ट्वेंटी फोर है, पेज, पेज टू थर्टी सिक्स पर आते हैं हम लोग, पेज टू थर्टी सिक्स, अभी हमारा पेज बहुत पीछे है हम, हाँ तो पेज टू थर्टी सिक्स आपको यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं पेज नंबर टू थर्टी सिक्स मैंने खोल लिया है। तो पेज टू थर्टी सिक्स में आपको क्या, तो आपको कौन कौन से टॉपिक्स नहीं पढ़ना है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट एंड बहुत हार्ड, थोड़ा सा हार्ड टॉपिक था आपके एग्जाम के लिए, इलेक्ट्रिक जनरेटर, अब इसको आपको नहीं पढ़ना है, तो ये आपके चैप्टर से टॉपिक से डिलीट हो गया है। डायरेक्ट करंट ये सब अभी आपको, आपको नहीं पढ़ना है। डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी आपके एग्जाम से रिमूव कर दिया गया है। चलिए काट लीजिए, कट आउट कर लीजिए, इसको टेक आउट कर लीजिए आप लोग, आप लोग के कहने पर ही वीडियोस को बनाए गए। और कुछ टॉपिक्स हैं जो आपको साइड बुक में मिल जाएंगे, तो उन सभी टॉपिक्स को भी नहीं पढ़ना है जी। तो मैं बताता हूँ सभी टॉपिक्स का नाम, तो आप लोग देख लीजिए।
जो आपका इलेक्ट्रिक जनरेटर है, डायरेक्ट करंट है, अल्टरनेटिंग करंट है, फ्रीक्वेंसी ऑफ एसी है, advantage of AC over DC है, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट है। तो ये सब आपको नहीं पढ़ना है। और बात आती है यूनिट यूनिट फाइव की, तो यूनिट फाइव में आपका जो चैप्टर आता है तो उन सभी चैप्टर्स को हम लोग देखते हैं फोर्टीन फिफ्टीन। तो यूनिट फाइव के चैप्टर नंबर फोर्टीन से ही डिलीटेशन किए गए हैं, बाकी किसी चैप्टर से डिलीटेशन नहीं किए गए हैं। तो सोर्स ऑफ एनर्जी से आपका डिलीटेशन किए गए हैं। तो सोर्स ऑफ एनर्जी से आपका जो डिलीटेशन किया गया है तो पेज नंबर 244 की ओर चलते हैं हम लोग। कहाँ पर हैं अभी? पेज नंबर हम लोग अभी हैं 243, तो 244 हमारा खुल चुका है। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, तो ये सब आपको आपको नहीं पढ़ना है, कन्वेंशनल नहीं पढ़ना है, डिफरेंट सोर्स और डिफरेंट फॉर्म ऑफ एनर्जी नहीं पढ़ना है। तो ये सब आपको कट आउट करते जाइए, सब आपको नहीं पढ़ना है। पेंसिल से कट आउट आप लोग कर लीजिए, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है जी। मतलब चैप्टर 14 जो है पूरा का पूरा बर्बाद है, मैंने देखा है चैप्टर 14 आपका पूरा का पूरा बर्बाद है, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है, ये सब आपके सिलेबस में नहीं है, सब कुछ नहीं पढ़ना है। मतलब एक तरह से समझ लीजिए कि चैप्टर 14 आपको पढ़ना ही नहीं है। वो इजी सा चैप्टर था, इसी चैप्टर को आपको रिमूव कर दिया गया। अरे रिमूव जैसे किसी तरह के रिमूव किया जाए, हम लोग को क्या उससे मतलब पढ़ना तो आपको है ना। तो चलिए ये सब आपको इन्वायरमेंटल कॉन्सिक्वेंस ये सब आपको नहीं पढ़ना है, कुछ नहीं पढ़ना है। फॉसिल फ्यूल्स के बारे में नहीं पढ़ना है, सोलर एनर्जी के बारे में नहीं पढ़ना है, बायोगैस के बारे में भी नहीं पढ़ना है। तो मैंने सिलेबस के बारे में वीडियो बनाया है, तो आप वहां से देख लीजिए, अपने साइड बुक में भी टिक आउट कर लीजिए। जो चैप्टर हमारा 15 है, चैप्टर 15 की बात करती हैं तो आवर इन्वायरमेंट से किसी तरह के डिलीटेशन नहीं किए गए हैं, तो आवर इन्वायरमेंट को पूरा पूरा पढ़ना है। बात आती है चैप्टर नंबर 16 की, तो चैप्टर 16 है हमारा, देख लीजिए sustainable management of natural resources. तो इसी इस इससे भी आपको किसी तरह का डिलीटेशन नहीं किया गया, तो आपको इन सभी चैप्टर्स को पढ़ना है। और एक बार नजर डालते हैं हम लोग सिलेबस के ऊपर, तो क्या था हमारा सिलेबस, तो देख लीजिए आप लोग सिलेबस को। तो ये देखिए आपका जो मैंने सिलेबस के ऊपर वीडियोस पहले से ही बना चुके हैं, तो अगर आपने नहीं देखा तो जरूर से जरूर देखिएगा। यूनिट थर्ड है नेचुरल फेनोमेनन, सो आप स्क्रीनशॉट टेक कर लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट, नहीं तो आप पीडीएफ के लिए हम आप डिस्क्रिप्शन हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, या सर्च कीजिए टेलीग्राम पर Soft Study आकाश कुमार, और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और किसी तरह के अपडेट आता है तो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।